हेलो गाइस विडियो में हम लोग देखेंगे कि आज आप लोग मार्केट से क्या एक्सपेक्ट कर सकतो निफ्टी 50 एंड बैंक निफ्टी है क्या इंपोर्टेंट लेवेल्स रहने वाली है एंड उसके साथ-साथ हम लोग इंट्रडे के लिए भी कुछ स्टॉक्स देख ले आप ओपेनिंगे एक्सपेक्ट कर रहा हो फ्रम दा मार्केट और अगार इंपोर्टेंट लेवेल्स के बारे में इंडिस्कास कर तो यहां पे जितने भी सारे कलर्ड लाइन्स है यह मेजर इंपोर्टेंट लेवल्स है एंड यहां पे जो हॉइड लाइन आप लोगो पहले भी ऐसा हुआ है, जैसके यहां पर आप सब्सक्रावे है, तो जड़ा संवाल के रहे ना है, यह मत सोचने कि अगर 17128 के लेवन से गड़ती है, तो डारेकली 17,000 सालत के level दिखाएगी ऐसा नहीं हो सकता है और हो भी सकता है लेकिन हो सकता है कि beach में 17,000 साथ के आसपस से एक support लेकर उपर चले है और अगर gap down opening होता यहाँ पे कहीं पे तो हो सकता है यहाँ से एक resistance करना चाहते हो तो वह भी कर सकते हो मैंने करेंट जो प्राइस निफ्टी की वह मैंने कर दिया तांकि बेकार में कोई confusion ना हो regarding the levels यह तो हो गया nifty 50 अभी हम लोग bank nifty के तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि bank nifty है क्या हाल है तो गाइस यहाँ पर हम लोग आ चुके bank nifty के five minutes की टाइम फ्रेम पर और अगर आज के बार में discuss का रहा है तो मैं यही expect कर रहा हो कि bank nifty भी gap आप खुलने वाली है क्योंकि देखो sgx nifty positive है मतलब nifty भी gap आप खुलेगा तो अगर nifty भी gap आप खुलता है तो मैं यही expect कर रहा हूं कि bank nifty का gap आप खुलने का chances से ज्यादा है और अगर देखा जाए तो कल के दिन एक sink में trade कर रहा था bank nifty nifty के साथ तो इसलिए मैं बोल रहा हूं एक gap आप opening आप लोग expect कर सकते हो from bank nifty यहां पर सभी के सभी important levels आप लोग देख सकते हो अगर चाते हो तो screenshot लेकि रख सकते हो कहीं पर down करना चाते हो तो वह भी कर सकते हो मैंने current जो price है वह मिटा दिया है ताकि बाद में कोई भी confusion ना हो regarding the levels अब यहां लोग बढ़ते हैं हमारे दो stocks के तरफ जिसमें आप लोग इंट्राडेट्रेट ले सकते हो आज के दिन तो guys यहां पर हम लोग आ चुक है अमारे fast stock पर फास stock का नहीं है HDFC bank इसका भी five minutes की time frame पर हम लोग आ चुक है अगर कल के बार में discuss करें तो 0.13% HDFC bank अप थी और यहां पर अगर देखा जाए तो एक लंबा downtrend में होने के बाद अभी HDFC bank जो है वो एक up trade में है जैसके यहां प पर देख सकते हो 23rd March से एक downtrend में थी और भी जाके यह फाइनली इस trend का breakout दिया है तो मैं एक bullish movie expect कर दो from this company आज के दिन और अगर देखो यहां पर एक support अगर इसके नीचे इसके नीचे अगर gap down opening हो जाती है तो मैं bullish बिल्कुल भी नहीं हो ब्यारिश हो जाओंगा immediately और अगर अगर इसके उपर सस्टेंट कर जाती है जो support है इसके उपर अगर सस्टेंट कर जाती है हाँ हो सकता है कि gap down opening हो गया लेकिन अगर ऐसा कुछ सिनरियो देखे देखो gap up opening तो हुआ यहां पर एक resistance था उसके उपर gap up opening हुआ लेकिन immediately selling pressure आई और फिर से इसके नीचे घुच गु 945 तो मैं इस company में तो सभी के सभी important levels आप लोग देख सकते हो किसकी सबसे ट्रेड लेना है आप लोग देखी सकते हो यहां पर यह तो होगया फार्स टॉक अब हम लोग कल के लिए sorry अज के लिए second and आख्री स्टॉक देख लेते हैं तो गैस हमारा जो लास्ट स्टॉक है वो है सान फार्मा सेटिकल 5 मिनिट्स के टाइम फ्रेम पे हम लोग आ चुके कल के बार में डिसकास करें तो 0.39 परसेंट सान फार्मा अपती एंड यहां पे ओवराल कांसलेडेटी कर रहे थी जैसे कि आप लोग देख सकता हो तो wait for the breakout चाहता है और अगर इंट्राडेट लेना चाहते हो तो इसकी सबसे अप लोग कर सकते हो सभी के इंपॉर्टेंट लेवेल्स अप को डिस्क्रिप्शन बॉक्स तो मिल जाएगा जाके वहाँ पर ही मुझे डियम कर सकते हो फोरें वान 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 कंवर्शिशन थैंक्स एगन फॉर वाचिंग गाईज बाई गाईज और डेफिनेटली गाईज स्टे सेफ